क्या है वागात्य आप लोग का हमारी यूट्यूब चैनल पर हमको बहुत सब्स्थ का इंक्वाइरी आती है कि अग्वां लोग देखेंगे मिनी वेक्यूम सिलर और डिजिनल में वेक्व्यूम सिलर में फरक्या है तो अब लोग देखेंगे इन दोनों मशीन का डिफरेंस मैं पहले मशीन यूज करने वालों मीनी वेक्व्यूम सिलर मशीन इसमें आपको मैं प्रोड़क्ट सील करके भी दिखाऊंगा पहले तो और बॉडी देख लेते कि बॉडी में क्या फिचर्स मिलते हैं इधर पर हमको मिल जाता है ऑन आफ का बटन फिर इधर पर सीलिंग टाइम सेट करने के लिए बटन इधर वैक्यूम हो रहा है या चिलिंग हो रहा है उसका इंडिकेटर मिल जाता है यह नोजल बाहर तो नोजल बाहर आता है ठीक है तो अगर आफ करने के लिए क्यों बूल लो इसमें बार बार आपको आफ करना पड़ा है क्योंकि अगर आपने आपने आउन कर दिया और ट्रिगर का यह बाहर रहेगा तो मतलब देख सकते हैं आपकी मरशीन चालू है यह आपकी वैक्यूम च पाउच से ट्राइ करते हैं तो यह हमारा पाउच रेडी है इसके अंदर हमने कुछ प्रोड़क्ट डाल दिया है इसको अब यह हम लोग ने आउन कर दिया अब वैक्यूम चालू हो गया इसमें वैक्यूम करने के लिए कोई टाइमिंग नहीं मिलता यह वैक्यूम अपने लग रहा है कि हाँ मेरा प्रोड़क्ट अब अच्छे से वैक्यूम हो गया है आपको कमफर्टेबल हो कि हाँ मैं को सिफ इतना ही वैक्यूम चाहिए तो आपको यह बटन प्रेस कर देना है तो यह बटन जैसे यह आप प्रेस करोगे नोजल अंदर चला जाएगा सीलिंग हो जाएगी और यह सीलिंग का लाइट आफ हो गया साउंड आ रहा मतलब सील आपका हो गया है तो यह कल दिये और यह आप देख सकते हो प्रॉपर्ली सीलिंग हुई है यह मशीन प्रोड़क्ट टिक्दम सील हो गया है नो एर विल्कुल भी एर नहीं है इसके अंदर अब हम लोग चलते डिजिटल मीनी वैक्यूम सीलर पे तो यह मैंने एक और पाउच रेडी करके रखा है अब वहाँ पर हमको वैक्यूम टाइम सेट कर लिए कोई भी उप्षण नहिंता बट इधर वैक्यूम सीलर जोकी नाम से कोई पीक्त नहीं इस को रोक्त चाए NOSAL बार सकते हैं मैं मैंने set कर दिया प्रोपरली को सेट कर दिया मशीन को लिया लॉक इसको सेट अप कर दिया आपको सो अभी देख सकते हो आप एर है और मैंको बस कुछ नहीं करना सिर्फ यह स्टार्ट पे एक बार ही क्लिक करना है कि अपर्मेटिकली अब इसको छोड़ देना है 20 सेकेंड यह वैक्यूम होगा कि अ कि अगे मैं अगे यह शेलिंग टाइम अन हो चुका है गाईस सो अब हमकोpped बस ए秒 कंप्लीट हो गया इह सह carbon ले दिया अब बस ये ओपन करना है और ये 10 ग purp है अब इन दोनों मेंडव में इस आप देख सकते हो कि क्या फ़रक्त है फ़रक इसमें ये भी देख सकते हो की आप को जो सीलिंग देखने मिलता यह डिजिटल का सीलिंग है, इसके अंदर जो सीलिंग आपको मिली है, वो देखो एकदम प्रॉपर फिनिशिंग की सीलिंग है, और इसके अंदर आपको कुछ ऐसी सीलिंग देखने नहीं मिलती है, सिर्फ साधा सिम्पल सीलिंग है, क्या डिफरेंस है, दोनों मशीन क्या काम करती है, उसके अंदर फीचर्स क्या क्या है, वो सब देख लिए, दोनों मशीन को हम लोग प्रॉड़क कैसे पैक हो रहा है, सीलिंग भी देख लिए, कि उसका सीलिंग का फिनिशिंग क्या क्या है, अभी हम लोग इसके अंदर बस ए कि यह भी बहुत सारा इंक्वाइरी साब ही कि हमों सा पाउच यूज करना चाहिए हम कोई भी पाउच एसा यूज नहीं कर सकते उसको सिल करने के लिए हम लोग के वाक्यूम सेलिंग के लिए एक स्पेसल टैप का पाउच आता है जो कि तीनों तरफ से सील होता जिसके वाइज से एर अंदर जाने का चांस रहता ही नहीं हमारा पाउच भी काम तीनों जगह से सील किया हुआ पाउच हम लोग यूज करते हैं ठीक है तो यह पाउच यूज करना है से फैक्यूम के लिए आपको अगर यह मशीन और करना है तो यह नंबर या तो यह नंबर पर कॉल कर सकते हो और अगर वीडियो आप लोगो अच्छी लगिए तो नीचे के वीडियो आपको मिल सके एजीली मिल सके तो थेंक यू